वर्गी कृत आंक्णों का माध्यक माध्यक बीच की संख्या होती है अवर्गी कृत आंक्णों का माध्यक मान लिजिए प्रिक्षणों की संख्या N है पहले आक्णों को आरोही क्रम में वैवस्थित कर लिजिए अब यदि N विशम है तो N जमा एक बटा दोवा प्रिक्षण माध्यक होगा यदि N सम है तो N बटा दोवें तथा N जमा एक बटा दोवें प्रिक्षणों का आसत माध्यक होगा वर्गी कृत आकणों का माध्यक पहले हम माध्यक वर्ग ग्याद करते हैं इसके लिए सभी वर्गों और N बटा दो की संज़ई बारंबारता ग्यात करेंगे। अब हम उस वर्ग को निर्धारित करते हैं, जिसकी संज़ई बारंबारता N बटा दो की बारंबारता से अधिक समेप हो। इसे माध्यक वर्ग कहते हैं। माध्यक के परिकलन के लिए निम्न सूत्र का प्रयोग करते हैं L जमा N बटे दो, घटा C F जोकी F से विभाजित है और H से गुणन होता है जहां L माध्यक वर्ग की निम्न सीमा है N प्रिक्षणों की संख्या है C F माध्यक वर्ग के पहले वाले वर्ग की संचई बारंबारता है F माध्यक वर्ग की बारंबारता है H वर्ग माप यानि सभी अंतराल बराबर माप के हैं माध्य, माध्यक और भहुलक का अंतर संबंध इस प्रकार है तीन माध्यक पराबर बहुलक जमा दो माध्य